तीसरी के दुधपनिया में आयोजित फुटबल टूनामेंट में गांडे की टीम विजेता और चकाई बामदह की टीम बनी उप विजेता नुनुलाल मरांडी के हाथों टीमों के बीच बाटा गया पुरसकार तीसरी प्रखंड अंतरगत दुधपनिया में जारखंड एकता स्पोर्टिंग कलब द्वाराच चल रहे चार दिवसी फुटबल टूनामेंट का मंगलवार को समापन हो गया जिसमें पैनाल्टि शूट आउट में गांडे की टीम विजेता और चकाई बामदह की टीम उप विजेता रही इस टूनामेंट में कुल 32 टीमों ने भाग लिया था विजेता टीम को भाजपा नेता नूनू लाल मरांडी ने सील्ड और 35,000 रुपे का इनाम देकर सम्मानित किया वहीं उप विजेता टीम को 25,000 तीसरे अस्थान पर रही टीम को 20,000 और चौथी टीम को 15,000 रुपे देकर सम्मानित किया गया वहीं अस्थानी एकलाकारों ने संथाले निरित्तिकर फुटबॉल टुनामेंट के समापन कारिकरम में चार चांग लगा दिया मौके पर भाजपानेता नुनुलाल मारांडी, अध्यक्ष दिनेस बासके, सचीव मनिल मुर्मूर, कोसा अध्यक्ष मुन्ना मुर्मूर, संचालक राजकुमार यादो, एंथ्वनी हैमरम, सदस्य सुधिर कुमार यादो आदी उपस्थित रहे मुर्मार यादोो १ू hardest्रस व्रणी कesता सची को राजप मुआ टेखальноर यस्थितरके अध्यक्षания खेंग मुर्मार यादडों झाले ढो सबने Сबमार इंध्यक्षाणी झाल झाल झाल